हेलो गाइस, आज हम cople of cuckoos के एपिसोड 49 को एक्सप्लेन करने वाले हैं। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था M1 की परफॉर्मेंस के लिए सब तैयारियों में लगे हुए थे और प्लानिंग कर रहे थे कि फर्स्ट कैसे आया जाए, और इसीलिए हीरो स्कूल से एक सीडी लेकर आई थी जिसमें पिछले कुछ सालों के सभी विनर्स की परफॉर्मेंस रिकॉर्डेड थी। और जब सबने सीडी को प्ले किया था तो उसमें जो ब्यूटीफुल लेडी स्टेज पे परफॉर्म करने आई थी वो और कोई नहीं बल्कि erika की मॉम थी। और जब ये बात सबको पता चली थी तो सब शॉक हो गए थे और हीरो पूछती है मतलब ये nagi की रियल मॉम है? और शियोन कहता है अरे हाँ, ये तो बर्थ पे स्विच हो गए थे ना। और nagi मॉम का ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन देखकर कहता है ये कैसे हो सकता है? और हीरो कहती है तुम ये कैसे कह सकती हो erika कि ये तुम्हारी मॉम है? और erika कहती है मॉम पुरानी फोटोज में बिल्कुल ऐसी ही दिखती है और इसीलिए उनका ये इंप्रेशन मेरे दिमाग में छप गया है। और वीडियो में अनाउंस होता है कि ये एक ऐसी लड़की है जिसको कभी हंसते हुए नहीं देखा गया। वो erika की मॉम को woman in the iron mask कहते हैं और बोलते हैं इसने किस तरह का परफॉर्मेंस हमारे लिए छुपा रखा होगा। और nagi सोचता है ये अब से तो बहुत डिफरेंट लग रही है और मैं सोच रहा हूँ वो कभी स्माइल क्यों नहीं करती थी, ऐसा क्या हुआ होगा। और अब वीडियो में हम देखते हैं erika की मॉम ने erika के डैड का नाम लेते हुए उनकी तरफ पॉइंट आउट करके स्टेज पे से ही उन्हें कन्फेस कर दिया था कि वो उन्हें लाइक करती है और उनसे पूछा भी था क्या तुम मेरे साथ डेट पे चलोगे। और nagi और erika ये देखकर शॉक हो चुके थे कि डैड भी वहीं थे। और nagi कहता है ये दोनों भी हमारे हाई स्कूल में ही थे और दोनों को बिलीव नहीं होता कि मॉम ने स्टेज पे से डैड को प्रपोज कर दिया था और उनके डैड ने आंसर दिया था I am sorry. और यहीं पे उनकी परफॉर्मेंस वाली वीडियो खत्म हो गई थी। और erika और nagi एक दूसरे को हैरान होते हुए देख रहे थे। और अगले सीन में हम चारों को किसी रेस्टोरेंट में देखते हैं और erika बताती है कि मॉम ने कहा है वो काम खत्म करके जल्दी घर आ जाएगी। और हीरो कहती है अच्छी बात है, मैं उनसे बहुत कुछ पूछना चाहती हूँ, मुझे जानना है कि वीडियो के एंड में क्या हुआ था। शियोन कहता है किसने सोचा था कि erika के पेरेंट्स हमारे स्कूल के स्टूडेंट होने के साथ साथ M1 के विनर भी होंगे। और nagi कहता है तो इस तरह से erika हमारे स्कूल में बैकडोर से आई। nagi का मतलब था कि उनका स्कूल होशियार बच्चों के लिए है, तो erika का एडमिशन तो हो ही नहीं सकता था क्योंकि वो टेस्ट ही पास नहीं कर पाती। जिस पे erika बोलती है कितने रूड हो तुम, मैंने इंटरव्यू दिया था और जैसे सब पास होकर आते हैं वैसे ही मैं भी आई थी। हीरो कहती है तो तुमने टेस्ट नहीं दिया था। और आगे वो कहती है वैसे वो कहावत तो सच हो गई है। वो कहती है वीडियो में पूरा तो नहीं दिखा पर हमें तो पता है कि उन दोनों ने शादी करी है। nagi शौक होते हुए कहता है सही कहा। चियोन कहता है मैं एक्साइटेड हूँ ये जानने के लिए कि वो एक साथ कैसे हुए। आगे वो कहता है erika की मॉम टेलीविजन में वर्क करती है ना, तो हमें उनसे आइडिया भी मिल सकता है कि हम M1 को कैसे विन करें। erika कहती है सही कहा।
हीरो कहते तुम भूल गई थी क्या? और erika अब सबको अपने दूसरे घर लेकर जाती है और शियोन कहता है, वाओ, ये भी तुम्हारा घर है, तुम अभी तक ऐसे मैंशन में रहती आई हो, यहाँ तो टेनिस कोर्ट भी है और यहाँ से प्राइम टोक्यो रियल एस्टेट भी दिखता है। erika कहती है, नहीं, मैं दूसरे घर में रहती हूँ। nagi कहता है, इस आंसर की उम्मीद नहीं थी। और अब erika की मॉम आती है। erika वेलकम बैक कहती है और erika की मॉम थोड़ी सी शॉक होती है क्योंकि आज तक erika कभी किसी फ्रेंड को घर लेकर नहीं आई थी। और फिर सब बैठकर बातें करते हैं और erika मॉम से कहती है, मुझे आज तक कोई आइडिया नहीं था कि आप हमारे स्कूल जाते थे और आपने M1 में भी पार्टिसिपेट किया था और अब हम चारों भी M1 में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो हमने सोचा हमें आपसे जीतने की कुछ टिप्स मिल जाएगी। nagi मॉम की हालत देखकर सोचता है, क्या ये सुन भी रही है? और मॉम कहती है, तुम्हें पता है वो मैं नहीं थी। हीरो और शियोन को झटका लगता है। शियोन कहता है तो कौन था? और erika कहती है, कम ऑन मॉम, सीरियस हो जाओ। मॉम कहती है, डायरेक्ट एक्सेप्ट करने में मजा कहाँ है? और erika कहती है, सब चीजों को एंटरटेनमेंट में कन्वर्ट करना बंद कीजिए। और मॉम कहती है, सब कुछ एंटरटेनमेंट है, लाइफ एंटरटेनमेंट है। और nagi erika को धीमी आवाज में कहता है, क्या इन्होंने पी रखी है? erika कहती है, लिमिट से भी ज्यादा। और मॉम कहती है, मुझे नशा चढ़ रहा है। और आगे वो कहती है, मुझे लगता है मैं तुम्हें बता सकती हूँ। और वो बताती है, ये कहानी मेरे senior year of high school की थी। और इस फ्लैशबैक में हम देखते हैं erika के डैड ने erika की मॉम से कहा था कि वो कल्चरल फेस्टिवल में सबको झटका देना चाहते हैं। erika की मॉम को कुछ समझ नहीं आया था, तो erika के डैड ने बोला था कि मैं M1 की बात कर रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ इसमें पार्टिसिपेट करो। erika की मॉम को अभी भी समझ नहीं आया था कि वो करवाना क्या चाहते हैं, तो erika के डैड ने बोला था कि मैं चाहता हूँ तुम मुझसे कन्फेस करो और मैं तुम्हें रिजेक्ट कर दूंगा। वो कहते हैं तुम एक अमीर लड़की हो और मैं एक फ्लैट ब्रूकी। वो कहते हैं नॉर्मली इसका उल्टा होता है, एक मिडिल क्लास वाला एक अमीर लड़की को प्रपोज करता है और लड़की उसे रिजेक्ट कर देती है, पर हम यहाँ पे सिचुएशन को स्विच कर रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा और हम जीत जाएंगे। और erika के डैड इसके लिए erika की मॉम को ऑफर भी देते हैं कि ग्रैंड प्राइस फ्री में खाना खाने की टिकट्स होगी और मैं तुम्हें इसके बदले टिकट्स भी दे दूंगा। erika की मॉम ने कहा था मुझे उसकी जरूरत नहीं है। और अभी erika की मॉम इन बातों को याद करते हुए कहती है, मुझे नहीं पता कि मैंने इस तरह आंसर क्यों किया था। और अब दोबारा वो स्टोरी बताती है कि उन्होंने सब कुछ स्क्रिप्ट के हिसाब से ही बोला था और कन्फेस कर दिया था और erika के डैड ने उन्हें रिजेक्ट कर दिया था। और वहाँ पे जितने भी लोग थे सबको बहुत बड़ा झटका लगा था क्योंकि आज से पहले ऐसा कुछ नहीं हुआ था। वो बताती है वैसे तो ये बहुत बड़ी सक्सेस थी पर फिर भी वो स्टेज पे रोने लगी थी। और जब दोनों स्कूल की छत पे थे तो erika के डैड ने आकर उनसे माफी मांगी थी। erika के डैड ने कहा था कि भले ये एक्टिंग थी पर क्राउड की वजह से हर्ट तो हुआ ही होगा और उन्होंने दो टिकट्स उन्हें ऑफर करी थी, पर erika की मॉम ने कोई आंसर नहीं दिया था।
तो उन्होंने तीन टिकट्स ऑफर करी और फिर erika की मॉम ने कहा था ये बात नहीं है, उन्हें वो नहीं चाहिए थी। erika की मॉम ने कहा था ये उनकी लाइफ में पहली बार था जब उन्होंने इतना मजा किया था। और फिर हम उनको ट्रॉफी के साथ फोटो क्लिक करवाते हुए देखते हैं और erika की मॉम बोलती है erika के डैड एक ऐसे इंसान थे जिन्होंने उन्हें जिंदगी को खुशी के साथ जीना सिखाया और ऐसे वो उनके प्यार में पड़ गई। और अब ये पूरी कहानी सुनने के बाद erika की मॉम कहती है कि नेक्स्ट टाइम से वो कंसल्टेशन के लिए फीस चार्ज करेगी और erika उन्हें thanks कहती है क्योंकि उन्होंने बिजी होने के बाद भी टाइम निकाला था। वो कहती है मुझे खुशी हुई कि मैंने आपसे पूछा और erika की मॉम कहती है मुझे भी खुशी हुई कि तुमने पूछा। वो कहती है ये पहली बार है जब तुम अपने फ्रेंड्स को घर लेकर आई हो, इससे पहले तुम कभी किसी फ्रेंड्स को नहीं लाई। और erika अब बहुत खुश थी और सब घर से बाहर जाने को तैयार थे। और nagi कहता है आज हम सबको M1 के लिए प्रैक्टिस करनी है और उसके बाद हम डिनर करेंगे। और अब erika मॉम को बाय करती है और सब वहां से निकल जाते हैं। अब हम erika और nagi को घर पे देखते हैं और सब ग्रुप चैट कर रहे थे। हीरो लिखती है मुझे लगता है कि विनिंग की बस कुछ अमेजिंग करना ही नहीं है। शियोन कहता है की है सभी के एक्सपेक्टेशन से ऊपर कुछ करना। nagi कहता है यही हमारा कल का होमवर्क है। और तीनों nagi को अहंकारी लिखकर भेजते हैं और nagi कहता है सभी M1 में ही लगे हुए हैं। erika कहती है हाँ। और आगे वो कहती है पर मैं बहुत खुश हूँ कि आज हम मॉम के पास गए थे। वो कहती है मुझे हमेशा से लगता था वो कभी किसी पेरेंट्स की तरह नहीं थे। nagi कहता है मुझे नहीं लगता ये बात है। और erika कहती है मॉम डैड हाई स्कूल में बिल्कुल तुम्हारी तरह थे। nagi कहता है ये सच नहीं हो सकता। erika कहती है तुम कुछ भी कह लो, वो तुम्हारी तरह ही थे। वो कहती है तुमने भी वीडियो में देखा था ना, मॉम भी बिल्कुल तुम्हारी तरह ही मुंह बना रही थी और जब डैड ने रिजेक्ट किया था उनका फेस का रिएक्शन बिल्कुल तुम्हारी तरह था। और nagi भी सेम सिचुएशन erika के साथ रखते हुए बोलता है तुम्हारा क्या, तुम भी तो अपने डैड की तरह बॉम्ब फोड़ती हो और मॉम की तरह सब कुछ एंटरटेनमेंट के लिए करती हो। और erika कहती है मैं जो भी करती हूँ वो एंटरटेनमेंट के बारे में नहीं होता, वो अनएक्सपेक्टेड चीजों के बारे में होता है। और दोनों की लड़ाई हो जाती है। और क्योंकि दोनों एक दूसरे को बोल रहे थे कि erika के पेरेंट्स तुम्हारी तरह है और nagi कह रहा था नहीं तुम्हारी तरह है, तो दोनों अपना फेस दूसरी तरफ करके लेट जाते हैं। और erika कहती है बर्थ पे स्विच होना पेन है। nagi कहता है एग्रीड। और nagi मन में सोचता है उसकी बात में दम तो है, कोइंसिडेंस ही सही पर मैं भी उसी हाई स्कूल में गया जिसमें मेरे रियल पेरेंट्स जाते थे और मैं बिल्कुल वैसा ही करता हूँ जैसे उन्होंने किया था। लगता है मेरे पास कोई चॉइस नहीं है सिर्फ ये मानने के कि वो मेरे रियल पेरेंट्स हैं। वो कहता है जब मैं पहली बार उनसे मिला था तो उन्होंने कहा भी था कि क्या ये मेरी तरह दिखता है। और erika कहती है मुझे भूख लग रही है, क्या पिज्जा इस टाइम पे डिलीवर होगा? पर nagi तो अभी भी सोच में ही डूबा हुआ था और कह रहा था पर मुझे बड़ा तो इन्होंने किया। वो कहता है मैं जब भी सोचता हूँ मैं उनको पेरेंट्स के अलावा और कुछ नहीं सोच सकता। और इस तरफ शायद erika का ऑर्डर बुक हो गया था। वो कहती है हम अभी भी कर सकते हैं और वो nagi को हंसते हुए कहती है फोर पेरेंट्स का होना मजेदार है ना। nagi कहता है मैंने इसके बारे में कभी नहीं सोचा। erika कहती है कम ऑन nagi, तुम्हारी सही में मोटी बुद्धि है। और आगे erika कहती है अब मुझे समझ आ रहा है कि हमारे पेरेंट्स को फियांसे वाला आइडिया कैसे और क्यों आया।
ताकि वो हम दोनों को अपने चाइल्ड बना सके। nagi कहता है पर उन्होंने हमारी फीलिंग्स को पूरी तरह इग्नोर कर दिया और इसीलिए तो तुम उनके खिलाफ थी। और erika कहती है ओ हाँ। और फिर वो ऊपर जाती हुई कहती है मैं sachi से पूछती हूँ कि उसे पिज्जा चाहिए या नहीं। nagi कहता है वो तो अभी तक सो चुकी होगी। और अब nagi इधर ही सो जाता है। और अगली सुबह हम देखते हैं हीरो तीर कमान लेकर निशाना लगा रही थी और nagi कह रहा था रुक जाओ हीरो। एक्चुअली nagi के सिर पे बॉम्ब रखा हुआ था और हीरो बोल रही थी हिलो मत nagi. और आगे वो कहती है ये ऐसा नहीं लग रहा जैसे विलियम टेल्स या शायद रॉबिन हुड। nagi कहता है तुम कह सकती हो। और आगे वो कहता है वैसे इन सब का इस बॉम्ब से क्या लेना देना है। और हीरो बोलती है सस्पेंस ये है कि हमें नहीं पता कि बॉम्ब कब फटेगा और इसके अलावा ये थ्रिल भी है कि किसी को नहीं पता कि बॉम्ब फटेगा या इंसान। वो कहती है इस तरह हमारी जीत पक्की है। तो ये था हीरो का खतरनाक प्लान M1 को जीतने का। और इधर erika ट्रिमर स्टार्ट करती है और शियोन चिल्ला रहा था रुक जाओ। और उसकी आवाज सुनकर nagi कहता है उधर क्या चल रहा है। हीरो कहती है वो शियोन को बस कट दे रही है। nagi हैरान हो जाता है और हीरो कहती है पक्का एक्सप्लोसिव इम्पैक्ट होगा। और erika शियोन से कहती है तैयार हो जाओ। और erika कहती है नाइन एम एम की जगह मुझे थ्री एम एम करना चाहिए। और शियोन चिल्ला रहा था दया करो मुझ पे। और nagi उन्हें ही देख रहा था। तो हीरो कहती है बेटर होगा कि तुम कहीं और ध्यान ना दो। और वो तीर चलाने लगती है। और अब nagi चिल्लाता है क्या हम ये सच में कर रहे हैं, रहम करो मुझ पे। और हीरो कहती है भले ये प्रैक्टिस हो पर तुम हिलोगे तो भी तुम्हें लग सकती है और नहीं हिलोगे तो भी। और इस साइड शियोन भी एक्साइटेड होकर चिल्लाता है erika के लिए और इस विक्ट्री के लिए मैं बस कट के लिए तैयार हूँ। और erika कहती है तो डिसाइड हुआ। और वो शियोन के बहुत क्लोज आ चुकी थी। शियोन कहता है रुको, अगर तुमने मुझे अभी शेव किया तो तुम उस टाइम ये नहीं कर पाओगी। और शियोन के अचानक से रोकने की वजह से erika के हाथ से ट्रिमर स्लिप हो जाता है। वो उसे पकड़ने की कोशिश करती है पर वो पूल में गिर जाता है और erika भी पूल में गिरने ही वाली थी पर nagi उसे आकर पकड़ लेता है और कहता है मुझे तुम्हारे साथ ही टीम अप करना चाहिए था। और हम देखते हैं कि उसके सर पे रखा बॉम्ब साइड में गिरा होता है और यहीं पे ये एपिसोड एंड हो जाता है। तो अब क्या होगा, nagi का इस स्टेटमेंट से क्या मतलब है कि उसे erika का पार्टनर बनना चाहिए था? क्या वो हीरो के साथ टीम को तोड़ देगा और हीरो क्या करेगी? तो सब कुछ अच्छे से जानने के लिए चैनल पे बने रहें। तो मिलते हैं कल एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।